दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपका अपने YouTube channel पर। दोस्तों SSC constable GD 2018 recruitment, SSC GD 57,000 post का नोटिफिकेशन 21 जुलाई को रिलीज होने वाला है। तो दोस्तों ये एक बहुत ही Golden opportunity होगी 57,000 पोस्ट SSC GD के लिए। तो जो दोस्त हमारे बेरोजगार हैं वो दोस्त इस पर अवश्य ध्यान दें। देखिए, the notice for the constable GD in CAPFS, NIA, SSF and Rifleman GD in Assam Rifle Examination 2018 will be published on the website of the commission 21/7/2018, यानी कि 21/7/2018 को कमीशन SSC की वेबसाइट पर इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी कर दिया जाएगा। तो दोस्तों देखिए, अमर उजाला उत्तर प्रदेश में न्यूज़ पब्लिश हुई थी, SSC करेगा 57,000 सिपाहियों की भर्ती, CRPF, ITBP, BSF, CISF, SSB में खाली पदों पर होगी भर्ती। इसमें क्या लिखा हुआ है, पूर्व में फरवरी में होनी थी पदों की घोषणा, यानी कि फरवरी में नहीं हो पाई, इस वजह से क्या थोड़ी देरी हो गई इसमें। तो SSC केंद्रीय सुरक्षा बलों में constable 2017 CRPF, ITBP, BSF, Assam rifles में 56,717 पदों की भर्ती जल्द जारी करेगा। इसके दे रखा है यहाँ पे, बाकी सारी चीज़ें दे रखी हैं। टेस्ट दे रखा है, टेस्ट में क्या होगा, सिपाही भर्ती लिखित परीक्षा के बाद शारीरिक मानकों की जांच होगी, मेडिकल टेस्ट होगा, शारीरिक दक्षता परीक्षा होगी, ये सभी चीज़ें होंगी। तो ये 13 जून 2018 अमर उजाला में प्रकाशित खबर है। देखिए वैकेंसी वाइज बात करें तो <clears throat> BSF में है 18,252 पोस्ट, 18,258 पोस्ट, CISF में 4,898, CRPF में है 28,751। यह अलग अलग कैटेगरीज वाइज डिवाइड की गई है। यहाँ पे जनरल हो गया, OBC, SC और ST, चारों डिवाइड है। तो सबसे ज़्यादा यहाँ पे देखने को मिलता है कि CRPF में सबसे ज़्यादा पोस्टेज हैं 28,751 फॉर मेल कैंडिडेट्स की बात चल। फॉर फीमेल कैंडिडेट्स की बात करते हैं तो BSF में फीमेल्स के लिए 5,186 पोस्ट हैं, BSF के लिए 565 हैं, CRPF के लिए हैं 2,040। यहाँ पर भी CRPF में फीमेल्स के लिए सबसे ज़्यादा हैं। SSB हो गया, ITBP हो गया, Assam rifles, AR Assam rifles हो गया, NIA हो गया और SSB सशस्त्र सीमा बल। तो इन सभी में कैटेगरीज वाइज वैकेंसी की पोजीशन दी हुई है, तो ये आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। देखिए SSC constable GD recruitment 2018 details, examination का नाम आप जानते ही हैं, 2000 SSC constable 2018। Organise कौन करता है? SSC, यानी कि Staff Selection Commission. एक बात ध्यान देने के, एग्जाम मोड, अब तक जितने भी एग्जाम होते थे SSC ऑफलाइन लेती थी जीडी के एग्जाम इससे पहले जो हुए हैं, लेकिन इस बार ये एग्जाम ऑनलाइन होने वाला है, तो इस चीज़ पर गौर करने वाली बात है।
एक्सपेक्टेड 57,000 है, अप्रोक्स है, मतलब 57,000, थोड़ी कम ज़्यादा हो सकती हैं। ऑनलाइन फॉर्म भरा जाएगा, वेबसाइट ssc.nic.in पर ही डिटेल मिल जाएंगी पूरी। 21 जुलाई को इसका नोटिफिकेशन जारी हो जाएगा, उसके बाद ही बाकी की डेट्स जारी की जाएंगी। नोटिफिकेशन में ही उसको स्टार्टिंग डेट, फॉर्म को ऑफलाइन होने की डेट, ये सभी चीज़ें दी हुई होंगी। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात करते हैं तो दोस्तों एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, एजुकेशन क्वालिफिकेशन, सबसे पहले जो भी दोस्त 10th पास हैं या उससे हायर एजुकेशन किए हुए हैं वो सभी इस पोस्ट के लिए एलिजिबल हैं। एज लिमिट की बात करते हैं तो एज लिमिट 18 ईयर से 23 ईयर, मिनिमम 18 ईयर और मैक्सिमम 23 ईयर्स। सिलेक्शन प्रोसेस की बात करते हैं तो इसमें 3 टीयर एग्जाम होगा। सिलेक्शन प्रोसेस में नंबर 1 पे होगा हमारा टीयर 1 में रिटन एग्जाम लिया जाएगा, दूसरा होगा PET and PST यानी कि फिजिकल टेस्ट होगा, उसके बाद माप तोल होगी हमारी, और नंबर नेक्स्ट होगा मेरिट लिस्ट और उसके बाद मेडिकल प्रोसेस। तो ये हमारे 3 टीयर से होके गुजरेगा प्रोसेस। उसके बाद देखिए हमारा जो रिटन एग्जाम होगा उसमें कौन कौन से सब्जेक्ट होंगे। रिटन एग्जाम में हमारा जनरल साइंस आएगा, general intelligence and reasoning, sorry general intelligence and reasoning, जो कि 25 क्वेश्चंस होंगे, 25 नंबर के होंगे। दूसरा होगा portion general knowledge and general awareness का, इसके भी 25 क्वेश्चंस होंगे, 25 नंबर के होंगे। नंबर सेकंड थर्ड होगा एलिमेंट्री मैथमेटिक्स, 25 क्वेश्चन होंगे, 25 नंबर के। और नंबर नेक्स्ट होगा डी हिंदी और इंग्लिश, ये चॉइस होगा अपना, किसी को इंग्लिश करना है तो इंग्लिश कर सकता है, जिसको हिंदी में इंटरेस्ट है वो हिंदी कर सकता है। 25 क्वेश्चन होंगे और 25 नंबर के, that means 100 question 100 number के होंगे। टाइमिंग हमारी होगी 2 घंटे, 2 घंटे में 100 क्वेश्चन 100 नंबर के। खास बात है इसमें नेगेटिव मार्किंग होगी, यानी कि 1/4 की नेगेटिव मार्किंग होगी। यदि आप 4 क्वेश्चन गलत करते हो तो आपका एक सही क्वेश्चन का मार्क्स कम कर दिया जाएगा, यानी कि the test will be objective type test conducting of 4 sectional, 25 questions are asked, each carry 1 marks, प्रत्येक 1 मार्क्स का होगा। 0.25 marks will be deduced when a question is attempting wrong. जब एक क्वेश्चन आप गलत अटेम्प्ट करोगे तो 0.25 मार्क्स कम कर लिए जाएंगे आपके। नंबर नेक्स्ट बात करते हैं PST की। इसमें रेस होगी मेल कैंडिडेट्स के लिए 5 किलोमीटर 24 मिनट में और फीमेल कैंडिडेट्स के लिए 1.6 किलोमीटर इन 8 मिनट में। तो 5 किलोमीटर 24 मिनट में और 1600 मीटर मतलब कि 1.6 किलोमीटर 8 मिनट में, ये हमारी फीमेल कैंडिडेट्स के लिए। तो ये रेस की बात हो गई।
तो दोस्तों अभी से लग जाइए तैयारी में, इसमें बहुत ही Golden opportunity है SSC GD constable, ठीक है। ओके, thanks for watching दोस्तों। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक अवश्य कीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर अवश्य कीजिएगा, जिससे कि आपके दोस्तों को भी इसका बेनिफिट मिले, उन्हें भी पता लगे कि हाँ वैकेंसीज आई हुई हैं। और चैनल को अवश्य सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बने घंटी के बटन को अवश्य दबाएं, जिससे कि आपको लेटेस्ट नोटिफिकेशन प्राप्त हो। धन्यवाद दोस्तों।